हाय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board class 11 Hindi वितान भाग 1 के Important Question Answer 2023 के लिए। पूरी Book के, कंप्लीट Book के आज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे वितान के, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता देता हूं, अगर आपको जो है क्लास 11 के बाकी सब्जेक्ट की वीडियोस भी देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है प्लेलिस्ट का, उससे जाके देख सकते हो। और अगर आपको ये सारे क्वेश्चंस लिखे हुए चाहिए और बाकी सब्जेक्ट के भी, तो गूगल पे सर्च करना CCL Chapter लिख के और आपको एक वेबसाइट आएगी cclchapter.com। इस वेबसाइट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन में तुम जाओगे तो वहाँ पे तुम्हें क्लास 11 के सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिखे हुए मिल जाएंगे। और साथ में इस वेबसाइट पे क्लास 11 के प्रीवियस ईयर हरियाणा बोर्ड के क्वेश्चन पेपर भी अवेलेबल हैं, तो चेकआउट कर लेना। और मॉडल पेपर डिज़ाइन वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, हरियाणा बोर्ड के लिए वेबसाइट है स्पेशल, तो चेकआउट कर लेना। अब शुरू करते हैं यहाँ पे पहले पार्ट से। पार्ट का नाम है हमारा, वो है भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ लता मंगेशकर। तो बहुत ही प्यारी सी कहानी है। अब इसमें से जो है आपको पहला क्वेश्चन देखो, इसमें से जो भी क्वेश्चन, ये जितने क्वेश्चंस मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से हैं 2017 और उसके बाद से 22 तक जितने पेपर हुए हैं सभी पेपरों में कुल मिला के जितने क्वेश्चन आए हैं वो सारे क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, ठीक है। तो मेजोरिटी ऑफ द चांसेस रहेंगे इन क्वेश्चन में से अच्छे रिपीट होने के। और साथ में अगर आप चाहो तो एडिशनली दो, दो चार क्वेश्चन अगर आपको लग रहे हैं कि ये भी आ सकते हैं तो उनको कर लेना, इससे आपको आइडिया लग जाएगा क्वेश्चन कैसे आते हैं, ठीक है ना। चलो अब शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, चित्रपट संगीत में लता को अतुलनीय क्यों कहा गया है? लता मंगेशकर की लोकप्रियता का कारण स्पष्ट कीजिए। देखो आंसर नहीं है, आंसर आपको ये क्वेश्चंस को गाइड वगैरह में मार्क कर लेना। अगर गाइड में आंसर नहीं है तो भाई चैप्टर से कर लेना, बट इनके आंसर्स कर लेना क्योंकि एग्जाम्स में आ सकते हैं, इनके चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो इनको कर लेना। चैप्टर में ऐसा नहीं है कि 20-50 क्वेश्चन दे दिए मैंने कि करते रहो भैया जो मिले तुम्हें। यहाँ पे लिटरली तुमको 5-7 क्वेश्चन मिलेंगे पर चैप्टर, ज़्यादा नहीं है, ठीक है ना। चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, लता मंगेशकर की लोकप्रियता का कारण स्पष्ट कीजिए, यानी कि वो लोकप्रिय क्यों थी। लता मंगेशकर के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालिए। लता मंगेशकर के गायन की विशेषताएं लिखिए। मतलब ऑलमोस्ट ये और ये सेम सा ही, ऑलमोस्ट सेम सा आंसर रहेगा आपका। लता मंगेशकर के गायन की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। ये और ये तो भाई बिल्कुल जीरोक्स कॉपी उतार देनी है। देखो इसमें इन्होंने बोला है, बेशर्मों की तरह बोला है दो विशेषताएं, तो सिर्फ दो लिखनी है, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने नहीं बोला तो तुम 3 या 4 भी लिख सकते हो, वो तुम्हारी मर्जी है, बट दो तो लिख देना। अब एक और चीज़ तुमको नहीं पता तो वो भी बता देता हूँ, टू इंटू फाइव करके क्वेश्चन आएंगे आपके पास में, यानी कि 10 नंबर की आपकी किताब है वितान, और इस किताब में 2 नंबर के 5 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे।
मतलब क्वेश्चन जो है अब वो आपको अटेम्प्ट करने रहेंगे, ठीक है। अब दो नंबर का क्वेश्चन है, दो नंबर में कितना ही लिखते हो आप। अब वैसे तो स्कूल में एक भाई मेरे को ये भी बोल रहा था कि दो नंबर का लिखने के लिए हमारे स्कूल वाले तो बोल रहे हैं पूरा एक पेज भर दो, तो भाई ऐसे नहीं भरा जाता यार, पता नहीं क्या ही भरवा रहे हैं आजकल स्कूलों में टीचर्स। जो भी है दो, देखो इन्होंने बोला है दो विशेषताएं बताओ, तो दो विशेषताएं बताओ, काम खत्म हो जाता है। नंबर देने चाहिए टीचर्स को। हाँ टीचर का मूड नहीं है, टीचर बस क्या ही बोले उसको फिर, है ना, कि टीचर का ही मन नहीं कर रहा कि तुम्हें क्यों ही नंबर दे, तो तुमने अच्छा नहीं पढ़ा, तुमने बिल्कुल गाइड वाला नहीं टेपा, वो अलग सीन होता है यार स्कूलों का, अब क्या ही बोल सकता हूँ उस चीज़ पे। बट जो भी है, अब अब जब भी बोलते हैं दो विशेषताएं तो दो ही लिखनी है, तीन चार लिखने की वहाँ पे जरूरत नहीं है। बट ऐसे बोला कि गायन की विशेषताएं लिखी है तो आपको तीन या चार पॉइंट लिख सकते हो, वो आपकी इच्छा रहेगी, स्कूल वाले जो बोलते हैं उस हिसाब से करना पड़ेगा, ठीक है। लता मंगेशकर ने किस रस के गानों के साथ न्याय नहीं किया और किस रस के गाने उत्कृष्ट उत्कटता से गाए हैं, यानी कि मतलब कौन दो रस है होता है ना बेसिकली, तो उनमें से एक रस के साथ बहुत मतलब उनके गाने कभी गाए नहीं, उनमें मजा सा नहीं आता, एक में जो है बहुत उनको मजा आता है, तो वो चीज़ें हमको बतानी है, कौन सा में वो जो है मशहूर थी, वो चीज़ें बतानी है। राजस्थान की रजत बूंदे, इसमें तो भाई कुएं में डूब मरो वही काम कर रखा है इन्होंने, कुइयों से बाहर नहीं निकल रहे ये लोग। मतलब कहने को तो बहुत कुछ है चैप्टर में, पूछने को भी बहुत कुछ है, लेकिन इनको कुआं ही चाहिए, इनको कुछ नहीं चाहिए। देखो तुम, मरुभूमि में कुई खोदने का काम कठिन क्यों होता है? बाड़मेर के गांव-गांव में कुइयां ही कुइयां क्यों हैं? राजस्थान के कई जिलों में ही कुइयां क्यों हैं? ऑलमोस्ट सेम सही है, मतलब ये और ये ऑलमोस्ट सेम आंसर लिखना है। गोधूली के समय कुइयों पर कैसा वातावरण रहता है? गोधूली बेला में कुइयों पर मेला सा क्यों लग जाता है? देखो ये और ये सेम ही लिखना है, मतलब कैसा वातावरण रहता है, मेला सा लगा होता है वहाँ पे, पब्लिक इतनी होती है भाई, तो वही चीज़ यहाँ पे पूछ रहे हैं कि क्यों लगता है वहाँ पे, तो वो उसके पीछे का कारण पूछा जा रहा है। कुई बनाने पर किस प्रकार प्रसन्नता व्यक्त की जाती है? कुई का मुख छोटा रखने के कारणों का उल्लेख कीजिए। छोटा इसीलिए रखते हैं ताकि पानी भाप बन के ना उड़ जाए उनका फिर, है ना, तो ये मेन रीजन रहता है। लेखक ने कुई का मुंह छोटा रखने के कौन से तीन मुख्य कारण बताए हैं? तो तीन कारण मतलब जब बोले ना तीन कारण तो तीन ही लिखने हैं, ऐसा नहीं है कि पांच सात लिख के आ गए तुम, तीन बोले तीन लिखो, पहला कारण, दूसरा कारण, तीसरा कारण, ऐसे पॉइंट बनाओ और लिख दो उनके कारण, बस काम खत्म तुम्हारा। तो ऐसे रहता है जब गिनती में पूछे, वो गिनती में नहीं पूछ रहे तो फिर स्कूल वालों के हिसाब से ही करना पड़ेगा तुमको, फिर तुम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये और ये ऑलमोस्ट सेम ही है, मतलब मुख छोटा रखने के पीछे कारण हमको दोनों में बताने हैं, दोनों का आंसर सेम ही लिखने हैं। गहरी कुई खोदने में बसोली की उपयोगिता को स्पष्ट कीजिए कि बसोली कैसे इस्तेमाल की जाती है। कुई के रखरखाव का वर्णन कीजिए।
चेलवांजी कुई को साकार करते समय टोप क्यों पहनते हैं? लेखक ने पाताल पानी और पालर पानी किसे कहा है? तो ये दोनों पानी के बीच में आपको बेसिकली अंतर बताना है। ये ऐसे भी पूछ सकते हैं कि पाताल पानी और लेखक के अनुसार पाताल पानी और पालर पानी में क्या अंतर है, स्पष्ट कीजिए। तो ऑलमोस्ट सेम सा आंसर आपको लिखना है इसके जैसा, मतलब ऐसा क्वेश्चन बना सकते हैं वो, ध्यान रखना। तो पाताल पानी और पालर पानी पढ़ लेना क्या होते हैं। अब अगला चैप्टर देखते हैं, वो है हमारा आलो आंधरी, यानी कि बेबी हालदार की जो कहानी है। तो इसमें जो है पहले जो रिपीटेड से क्वेश्चन, मतलब रिपीट इसीलिए नहीं है क्योंकि वो क्वेश्चन भाई पेपर ही इतने कम होते हैं ना, चार पांच पेपरों में रिपीट नहीं किए जाते क्वेश्चन, वो उसके बाद रिपीट होने लगते हैं। तो ये चीज़ मैंने देखी है, इसीलिए यहाँ पे रिपीटेड कम है। और इसीलिए मैं बोलता हूँ कि भाई ये जो क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहा हूँ एग्जाम वाले, तो ये आपको एटलीस्ट ये तो कर ही लेने हैं, ठीक है ना। एडिशनल करो वो आपकी इच्छा है, बट ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं तो ये तो आपको करने हैं, क्योंकि इनमें से चांसेज होता है रिपीट होने के अच्छे खासे, ठीक है। आलो अंधारी पाठ का प्रतिपाद स्पष्ट कीजिए, यानी कि पाठ में क्या बात हुई है वो चीजें बतानी है, समरी है एक टाइप से ये। आलो अंधारी की व्याख्या कीजिए, ये मतलब ये जो शब्द है इसकी व्याख्या करनी है, क्या होता है। आलो अंधारी रचना में उठाई गई दो सामाजिक समस्याओं पर प्रकाश डालिए। बेबी को सुखदीप और रमन क्यों अच्छे लगे? बेबी के प्रति देखो, बेबी बेबी मत सोचने लग जाना, बेबी हालदार की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो जो बेबी है ये बेबी बेबी पढ़ते ही तुम्हें पता लग जाए, और इसमें से अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं। बेबी के प्रति तातूस की आत्मीयता का वर्णन कीजिए। घर टूटने के उपरांत बेबी की रहने की व्यवस्था किस प्रकार से हुई? तो बेबी की गरीबी का चित्रण कीजिए। फोटो एल्बम देखकर बेबी के मन में भावनाओं का प्यार किस प्रकार से उमड़ा? बेबी हालदार को पढ़ाई की पुनः प्रेरणा कैसे मिली? तातूस की प्रकृति का चित्रण कीजिए। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन। अब देखते हैं लास्ट चैप्टर आपका, जो कि है भारतीय कलाएं। अब भारतीय कलाओं में से दो क्वेश्चंस है। अब ये जो है ना, हो सकता है मेरे को कंफर्म नहीं है, बट मैं मतलब मैंने पहले यार तीन चैप्टर लिख रखे थे, पता नहीं क्या सीन है, पक्का देख लेना, चार ही चैप्टर, वैसे एनसीईआरटी बुक में चार है। अब देखो यहाँ पे इस चैप्टर से कुछ खास आता नहीं है और उम्मीदें भी नहीं है, इसीलिए मैंने भी इसके बारे में कुछ कभी ध्यान दिया नहीं है। मतलब मैंने पढ़ाया वढ़ाया भी होगा शायद थोड़ा बहुत, तो मेरे को ध्यान भी नहीं था ऐसा भी कोई चैप्टर है यहाँ पे। तो देखो इसमें से दो क्वेश्चन है। चित्रपट संगीत की लोकप्रियता का क्या कारण है, करुण रस और श्रृंगार रस में क्या अंतर है, वो हमको बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो ये शायद हो सकते हैं ऊपर वाले चैप्टर्स में से हो ये क्वेश्चन, मुझे वो भी कंफर्म नहीं है, बट जो भी है इसमें कलाओं वगैरह की बातें हुई हैं तो मेरे को लगा ये इनमें से ही है, तो अपना चेक कर लेना, ठीक है। तो इस इन दो क्वेश्चंस को मैंने यहाँ पे लिख दिया अलग से, इस चैप्टर के लग रहे थे मेरे को, तो बाकियों का मेरे को कंफर्म है, बाकियों का मेरे को डाउट नहीं है क्योंकि मैंने पढ़ रखे हैं वो चैप्टर, इस पर मैंने कभी ध्यान ही नहीं दिया यार चैप्टर पे, पता नहीं क्या सीन है, पता नहीं कहाँ छिपा हुआ था ये। <laughs> चलो जो भी है, तो आपके ये थे टोटल चार चैप्टर के जो भी क्वेश्चंस जो कि एग्जाम्स में आए थे। ये जितने क्वेश्चन है एग्जाम में आए हैं, ऊपर नीचे कर लेना अगर किसी चैप्टर में तुम्हें लगे कि ये इस चैप्टर का नहीं है।
वैसे तो कोशिश करिए मैंने सही टू सही डाटा दिया जाए आपको Chapter wise अरेंज करके, ताकि आपको ढूंढने में दिक्कत ना हो। और अगर कि फिर भी गड़बड़ लगती है, एरर लगती है, बता भी देना मेरे को कि हाँ ये इधर उधर से आ गया है तुम्हारा। तो एक आध क्वेश्चन हो भी जाता है, कभी कभी होता है वो तो दुर्लभ केसेज में, ठीक है। बट कोशिश पूरी है कि भाई सही टू सही डाटा मिले आपको। तो चलो I hope आपको वितान के क्वेश्चन समझ आए होंगे और इन सारों को कर लेना, ठीक है। इनमें से रिपीट होने के चांसेस रहेंगे अच्छे खासे, क्वेश्चन आएंगे टू इंटू फाइव करके आपके। चलो दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, दस नंबर की किताब है आपकी। चलो मिलते हैं नई वीडियो में। और अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक भी नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि बाकी की वीडियोस भी आपकी क्लास इलेवन की जो आएंगी तो वो आपको टाइम से पता लगती रहेंगी। अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा होगा तो वीडियो, क्योंकि मैं ऐसा नहीं करता भाई कि एक वीडियो तुमको बता के डालूंगा कि कल को ग्यारहवीं की आ रही है, कल को बारहवीं की, ऐसा नहीं होता। कई बार दो दो, दो क्लासों की एक साथ आ जाती है। सो आपको पता लगता रहे टाइम पे, तो सब्सक्राइब कर लेना और चैनल पे विजिट करके देखते रहा करो, ठीक है। तो आपको पता लगता रहेगा कौन सी क्लास की क्या वीडियोस आई है। तो वीडियो रैंडम मतलब रेगुलरली आ रही है, तो जल्दी ही आपका बाकी सिलेबस भी कवर कर दिया जाएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।